दोस्तों Indian railway finance corporation limited यानी irfc की बात करें तो प्रॉफिट बुकिंग के बाद स्टॉक फिर से बिल्कुल तेजी से दौड़ने को तैयार है, लगातार दौड़ रहा है। आप देख ही सकते हो कि बहुत ही ज़बरदस्त और वॉल्यूम टॉपर बना हुआ है। अब इतनी बड़ी जो तेजी के पीछे जो असली वजह उसको समझने की कोशिश करेंगे। कहाँ तक जा सकता है irfc, क्या इस समय इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है या फिर एक बार प्रॉफिट बुक करके निकल जाए। तो यहाँ पे बहुत सारी अपडेट है जिनको एक एक करके डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। जो रेलवे के शेयरों की तेजी है उसमें irfc कहाँ तक जा सकता है, क्या यह बजट के बाद जो आगे की संभावना और पॉजिटिव बने यार बजट के पहले एक बार प्रॉफिट बुक करके निकल जाए, जो एक फरवरी को हमारे सामने इंटरिम बजट होगा। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी लगभग एक डेढ़ बजे के आसपास का टाइम है। देख सकते हो कि B S E Sensex seventy one thousand seven hundred eleven के स्तर पर है, जहाँ पे 525 पॉइंट की शानदार तेजी बनी हुई है, यानी point seven four percent up पर है बी एस ई सेंसेक्स। तो पिछले दिन की गिरावट के बाद बाजार ने फिर से एक तेजी बनानी शुरू कर दी है, यानी आप बात समझ सकते हो कि इस समय बाजार में बड़ी गिरावट की संभावना अभी भी दिखाई नहीं दे रही है। B S E financial service में भी काफ़ी अच्छी तेजी है, ten thousand one hundred sixty six के स्तर पे पॉइंट एट वन परसेंट की तेजी है। लेकिन irfc ने तो कमाल ही कर दिया है। अब आप देख सकते हो कि स्टॉक की शुरुआत हुई 149 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई। कल की क्लोजिंग 146 के आसपास थी। इंट्राडे में 160 का हाई बना, जो लो है वो 149 का है। अभी इस समय स्टॉक 160 के आसपास है, बिल्कुल फ्रेश हाई, एक नई ऑल टाइम हाई बनाई है 9.40% की बम्पर तेजी के साथ में। अब आप देख ही सकते हो कि दिन का लो जो है 149 का, लेकिन जो हाई है वो 160.80 है। और ये देख सकते हो कि इसका एकदम बिल्कुल आज ऑल टाइम हाई इसने बना दिया, नई फ्रेश हाई बना दिया, एक नया इतिहास रच दिया आज। अब इसकी परफॉर्मेंस आप देख ही सकते हो कि 12 जनवरी को स्टॉक 113 के आसपास था, जहाँ पे 6.1% की तेज़ी बनी थी। 15 जनवरी की बात करो क्लोजिंग 130 के आसपास रही, जहाँ पे 14.7% की शानदार तेज़ी बनी। और 16 जनवरी की बात करो क्लोजिंग 141 के आसपास रही, जहाँ पे 9% की फिर से ज़बरदस्त तेज़ी बनी। और 17 जनवरी की बात करो क्लोजिंग 149 के आसपास, जहाँ पे 5.1% की शानदार तेज़ी बनी। और 18 जनवरी को यानी कल देखे तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आई, स्टॉक की क्लोजिंग 146 के आसपास रही, 1.9% की गिरावट हुई और आज स्टॉक ने फिर से दौड़ना शुरू कर दिया है। वॉल्यूम देखे तो पिछले एक महीने पहले इसका 19 करोड़ का वॉल्यूम था, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। 1 वीक पहले 39 करोड़ का वॉल्यूम होता, 7 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। कल 30 करोड़ का वॉल्यूम होता, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और आज एक बजे के पहले ही 22 करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर 1 पे है irfc। तो बिल्कुल वॉल्यूम टॉपर बना हुआ है, ज़बरदस्त रुझान के साथ आगे बढ़ रहा है। अब आप देख सकते हो कि irfc लगातार मार्केट कैप में नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है। इसने एमएमएम और बजाज ऑटो को पीछे छोड़ दिया है। और देख सकते हो कि निफ्टी 50 के अंदर एक बहुत बड़ी इसकी अपनी पोजीशन हासिल कर ली है।
पिछले नौ ट्रेडिंग सेशन में सिक्सटी परसेंट का बम्पर रिटर्न दे दिया स्टॉक और अब देख इसका जो मार्केट कैप है वो टू लाख करोड़ को क्रॉस कर चुका है। यहाँ पे टू पॉइंट वन लाख करोड़ का मार्केट कैप हो चुका है irfc का। और आप देख सकते हो बड़ी बड़ी कंपनियों को इसने पछाड़ दिया। भाई आप लिस्ट में देख ही सकते हो कि irfc जिसका two point one zero lakh crore का मार्केट कैप है, एम एंड एम जिसका two point zero three lakh crore का मार्केट कैप है, बजाज ऑटो जिसका two point zero two lakh crore का मार्केट कैप है, जे एस डब्ल्यू स्टील जिसका one point nine nine lakh crore का मार्केट कैप, इसके अलावा एल टी आई माइंड ट्री का जिसका one point six five lakh crore का मार्केट कैप है, टाटा स्टील जिसका one point six four lakh crore का मार्केट कैप है, एस बी आई लाइफ जिसका one point four one lakh crore का मार्केट कैप है, ग्रासिम जो one point four lakh crore के आसपास है, टेक महिंद्रा जिसका one point three four lakh crore है, H D F C life one point three two lakh crore, Hindalco जिसका one point two five lakh crore के आसपास है, Britannia industries, IndusInd bank, Tata consumer, इतनी बड़ी बड़ी कंपनियों को इसने पछाड़ दिया है। ये देख सकते हो कि एक फाइनेंस सेक्टर की कंपनी जिसका कारोबार एक तरह से देखें तो तीस चालीस पचास एम्प्लॉय के दम पे चल रहा है, लेकिन उसका जो मार्केट कैप देखें तो बड़ी बड़ी इंडिया की कंपनियों को पछाड़ चुका है। जनवरी महीने में देखें तो साठ परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है स्टॉक ने और 2023 में इसने 200% का रिटर्न दिया था। अब यहाँ पे नोमा अल्टरनेटिव का कहना है कि irfc के करीब 261 करोड़ शेयर यानी 20% जो शेयर है वो 29 जनवरी को इसका लॉक इन पीरियड खत्म होगा और उसके बाद में बाजार में आएंगे और उससे लगता है कि कुछ यहाँ पे सेलिंग प्रेशर बढ़ सकता है, ये कहना है। तो यहाँ पे जो मार्केट एक्सपर्ट है उनका कहना है कि ये तेज़ी के पीछे वजह कि आने वाले 4-5 साल के लिए ऑर्डर बुक इसकी मजबूत है, काफ़ी ज़्यादा इनके पास कामकाज है, जिस तरह से रेलवे के प्रोजेक्ट एक के बाद एक आ रहे हैं, तेज़ी आगे भी जारी रहेगी। अभी जो इंटरिम बजट आने वाला 2024 का 1 फरवरी को, जिसमें रेलवे को लेकर बड़ी अनाउंसमेंट हो सकती है और इस वजह से भी तेज़ी का वातावरण बना हुआ है, जिसमें R V N L, I R C T C, Ircon international और irfc जैसे शेयरों को बेनिफिट हो सकता है। सबसे जो बड़ी बात है कि फाइनेंशियल 2023-24 में देखें तो 2.40 लाख करोड़ का बड़ा कैपेक्स का ऐलान सरकार ने किया था, वो 75% ज़्यादा था पिछली बार के मुकाबले। तो इस तरह से लगातार सरकार रेलवे कैपेक्स को बढ़ा रही है। आईडीबीआई कैपिटल की तरफ से विशाल पेरीवाल का कहना है कि आने वाले बजट में बहुत ज़्यादा और अनाउंसमेंट हो सकती है और इस पूरी खबर के माहौल पे, उस आगे आने वाली आशा के दम पे irfc हो या दूसरे रेलवे के शेयर दौड़ रहे कि सरकार इस बार भी बजट में बड़ा ऐलान कर सकती है। मार्केट एक्सपर्ट का कहना है कि आने वाले समय सरकार इस बजट में और ज़्यादा कैपेक्स बढ़ा सकती है और सरकार आने वाले समय 400 एनर्जी एफिशिएंट वंदे भारत ट्रेन ला सकते हैं। उसके लिए कोलैबोरेशन किया गया है। नई टेक्नोलॉजी के दम पे आने वाले समय वंदे भारत में और बदलाव भी हो सकते हैं और काफ़ी बड़ा निवेश होने वाला है वंदे भारत के लिए। और जिस तरह से सरकार इस समय फोकस कर रही है रेलवे में एक पूरी तरह से आमूल परिवर्तन लाने के लिए, जिसका फ़ायदा देखने को मिलेगा। बहुत सारे प्रोजेक्ट है जो इस समय पाइपलाइन में काफ़ी नई रेलवे लाइन बिछानी है और इसी वजह से देखें तो रेलवे के अंदर बहुत सारा पैसा आने वाला है और इस तरह से irfc का भी रोल बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो इसी वजह से देखें तो irfc के शेयर में तेज़ी दिखाई दे रही है और ये आगे भी जारी रह सकती है बजट तक, और अगर रिजल्ट बेहतर होगा तो फिर इसके बाद एक शानदार तेज़ी की संभावना और बनेगी। दूसरी बड़ी एक अपडेट और है कि आस्था स्पेशल ट्रेनें शुरू की गई है। ये अयोध्या के लिए अलग अलग स्टेशन से 66 स्टेशन से आस्था ट्रेनें शुरू की जा रही है। ये आने वाले समय में चलती रहेगी। तो ये स्पेशल नई ट्रेनें शुरू की गई है। आने वाले समय में इसके ऊपर भी सरकार बहुत सारा खर्च करेगी। देख लो कि आप ये 22 कोच की जो ट्रेन होगी अलग अलग रीजन से अलग अलग स्टेट से ये सब अयोध्या जाएगी राम मंदिर में राम के दर्शन करने के लिए। और आप समझ सकते हो कि ये बहुत बड़ा यहाँ पे इसमें आने वाले इसमें रेलवे की तरफ से एक मैनेजमेंट को लेकर और यहाँ पे बहुत सारे ट्रैक को सुव्यवस्थित किया जाएगा। इसमें आप देखें तो कि अलग अलग स्टेट से बहुत सारी ट्रेनें आने वाली है, ये आगे भी जारी रहेगी। तो कुल मिला के ऐसे में रेलवे के शेयरों में तेज़ी का दौर जारी रहेगा। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ जिसकी वजह से ये पूरा पॉजिटिव माहौल बना। तो सुबह देखो तो नौ बजकर पंद्रह मिनट में बाजार खुलते ही यहाँ पे 150 की प्राइस से करीब fifteen lakh ninety two thousand शेयरों की एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई। फिर नौ बजकर सोलह मिनट पर वन हंड्रेड फोर्टी नाइन की प्राइस से seven lakh thirty six thousand शेयरों की एक प्रॉफिट बुकिंग और हुई। उसके बाद नौ बजकर सैंतीस मिनट पर वन हंड्रेड फिफ्टी वन की प्राइस से seven lakh eighty five thousand शेयरों की एक खरीदारी हुई। तो उसके बाद नौ बजकर उनचालीस मिनट पर वन हंड्रेड फिफ्टी टू की प्राइस से eight lakh sixty eight thousand शेयरों की फिर से प्रॉफिट बुकिंग हुई। फिर दस बजकर आठ मिनट पर वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव की प्राइस से करीब फिफ्टीन लाख शेयरों की एक ज़बरदस्त खरीदारी हुई। फिर दस बजकर पच्चीस मिनट पर वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव की प्राइस से seven lakh seventy one thousand शेयरों की बिकवाली हुई। तो फिर ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट पर वन हंड्रेड सिक्सटी की प्राइस से seven lakh eighty five thousand शेयरों की बड़ी खरीदारी फिर से हुई। तो कुल मिला के देख सकते हो कि लगातार खरीदारी जारी है यहाँ पे, और इसी वजह से कह सकते हैं कि तेज़ी का दौर आगे भी बढ़ेगा। बड़े फंड हाउस जम के खरीदारी करें। और सबसे जो बड़ी बात है, इसका बिजनेस लगातार बढ़ रहा है। आप रिवेन्यू को देख सकते हो 2019 में जहाँ पे eleven thousand one hundred thirty three crore के आसपास था, वो 2023 में twenty three thousand eight hundred ninety one crore तक पहुँच गया। ज़बरदस्त वृद्धि हो रही है, आप देख सकते हो कि लगातार बढ़ रहा है और ऐसे ही प्रॉफिट में इजाफा हो रहा है। देख सकते हो कि 2019 में जहाँ पे 2254 करोड़ का प्रॉफिट था, वो 2023 में बढ़ के 6337 करोड़ तक पहुंच गया, लगभग तीन गुना हो चुका है। ऐसे में आप देख सकते हो कि इसका बिजनेस जो बढ़ रहा है वो इसकी प्राइस को काफ़ी ऊपर लेके जा सकता है। अब एक बार इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर गिरावट हो जाती है तो 136 का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो स्टॉक आपको 127 तक जाता हुआ दिखाई देगा। गिरावट और जारी रही तो फिर 180 तक, 18 तक जा सकता है, 118 का तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है। पॉजिटिव माहौल बना तो 155 का फर्स्ट रजिस्टेंस है, ये ऑलरेडी ब्रेक हो चुका है। सेकंड रेजिस्टेंस 164 का है, अब इसको पार कर ले तो 174 तक जाएगा, नहीं पौने दो सौ तक स्टॉक जा सकता है। तो बिल्कुल लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है, निवेश करें irfc में, आने वाले इसमें आपको मालामाल कर देगा। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर आधा प्रॉफिट यहाँ पे चाहे तो बुक कर सकते हैं। वैसे अभी भी स्टॉक मजबूत दिख रहा है, आने वाले समय और तेजी से आगे बढ़ सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बारे में ले ले या अपने खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.